Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं future state the next batman के फोर्थ पार्ट में और ये इसका लास्ट पार्ट होने वाला है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हमने देखा था लास्ट एपिसोड में, बैटमैन जिस आदमी को बचाना चाहता था वही उसको मारने की कोशिश कर रहा है। बैटमैन बताता है, मैं अकेला हूँ एक चर्च में और दो खूनी मेरा गला घोंट रहे हैं। मैंने सोचा था मैं इनको एग्जीक्यूट होने से बचा लूंगा। मैं बेहोश हो रहा हूँ और सोच रहा हूँ जो पहला बैटमैन होगा उसके साथ कभी ऐसा हुआ होगा। ये दोनों लोग डरे हुए हैं और ये निराश हैं, और जब लोग निराश होते हैं तो वो स्टूपिड काम करते हैं। बट इसका मतलब ये नहीं कि मैं इन्हें खत्म करने दूंगा खुद को। अभी हम देखते हैं कि बैटमैन खुद को छुड़ा लेता है और वो उसको किक करते हुए पीछे की ओर फेंक देता है। वो आदमी उठता है और कहता है, तुम काफी टफ हो बैटमैन, चलो देखते हैं तुम स्टील के जैसे टफ हो या नहीं। बैटमैन कहता है, इसको नीचे रख दो। उसकी वाइफ भी कहती है, प्लीज ऐसा मत करो। तो वो डंडे को फेंक देता है। तो बैटमैन कहता है, तुम्हें justice से कोई लेना देना नहीं है, तुम बस एक खून करके भागना चाहते हो। तो वो आदमी कहता है, मैं भागना नहीं चाहता, मैं तो अपनी वाइफ सारा को भगाना चाहता हूँ, क्योंकि उस आदमी को मारने का आइडिया मेरा था, मैंने ही सब कुछ प्लान किया था, इसने कुछ नहीं किया। तो उसकी बीवी उसको कहती है, एरिक ऐसा नहीं है। तो वो कहता है, मुझे पता है जो मैं कह रहा हूँ, शायद तुमने उसको कुछ टाइम के लिए हिट किया होगा, बट वो मैं हूँ जिसने उसको मारा है। तो उसकी बीवी कहती है, ये सच नहीं है, उस आदमी ने हमारी बच्ची का खून किया था, उसकी बॉडी को भी कहीं फेंक दिया, हम उसे कभी नहीं मिल पाएंगे, हम तो उसे गुड बाय भी नहीं कह पाएंगे, मैं भी उसको डेड चाहती थी। तो वो आदमी कहता है, बैटमैन प्लीज, पुलिस को बस ये पता होना चाहिए कि ये मैंने किया है। तो बैटमैन कहता है, सच कहूँ मुझे कोई परवाह नहीं है कि तुम में से किसने किया, तुम दोनों ही जाने वाले हो, और तुमने दोबारा मुझ पे हमला किया तो मैं तुम्हें खुद पीस कीपर के सामने फेंक के आऊंगा। तो वो आदमी कहता है, ठीक है। तो उसकी बीवी पूछती है, प्लान क्या है? तो बैटमैन कहता है, कोई प्लान नहीं है, हम एक गाड़ी को चुराएंगे और ट्राई करेंगे कि पीस कीपर से बच के निकल जाएं, और हमें पहुंचना होगा सिटी हॉल में, जो कि यहाँ से 32 ब्लॉक्स पे है। पीस कीपर ने मेरी कॉल को ट्रैक किया होगा, सो उन्हें मेरी वेट होगी। तो वो उन दोनों को एक बॉम्ब देता है और कहता है, अगर जरूरत पड़ी तो ये हमें थोड़ा सा टाइम दे देगा, अगर उन्होंने मुझसे आगे निकलने की कोशिश करी तो इसको उन पे फेंक देना, वो तो बच जाएंगे, तुम नहीं बचोगे। तो वो आदमी कहता है, तुम्हें मुझ पे अभी भी भरोसा है? तो बैटमैन कहता है, नहीं, बट मुझे इतना पता है कि तुम अपनी वाइफ को तो बचाना ही चाहोगे। तो वो लोग वहां से निकल जाते हैं, उन्हें जाना है 32 ब्लॉक्स। अभी वो देखते हैं कि पीस कीपर आ जाते हैं और वो उनकी गाड़ी पे गोलियां चला देते हैं। बैटमैन कहता है, पकड़ के बैठ जाओ। उसके सामने एक साइकिल वाला आ जाता है तो तभी वो ब्रेक दबा देता है।
एक पीस कीपर की बाइक उससे टकरा जाती है। वो गाड़ी घुमा लेता है और वहाँ से निकलता है। वो आदमी बताता है कि वो अभी भी पीछे आ गए हैं घूम के। वो उनकी गाड़ी पे गोलियाँ चला देते हैं। बैटमैन उस लड़की को कहता है, ये डिस्क लो और उन पे फेंक दो। वो कहती है, बट ये कैसे होगा? तो बैटमैन कहता है, ये मैग्नेटिक है, ये उनसे चिपक जाएँगी। वो फेंकती है तो उनकी बाइक तबाह हो जाती है। वो आदमी कहता है, वो मर गए। तो उसकी वाइफ कहती है, नहीं, ड्रोन्स। तो बैटमैन कहता है, जो भी इनका इंचार्ज है वो हमें मारना चाहता है और वो ये काम किसी मशीन पे नहीं छोड़ने वाला। तो वो आदमी कहता है, अभी भी हमारे पास चांस है ना। तो बैटमैन कहता है, अगर मुझे लोगों से फाइट करनी पड़ेगी तो मुझे थोड़ा सा होल्ड बैक करना पड़ेगा। तो वो कहता है, वो लोग हमें मारना चाहते हैं। तो बैटमैन कहता है, ये कैसे होगा, ये तुम तो मुझे मत ही बताओ। तभी वो लड़की कहती है, वो और लोग आ चुके हैं। तभी उनके पीछे पीस कीपर्स की गाड़ियां आ जाती हैं, वो उन पे हमला करते हैं। वो उनकी गाड़ी को पीछे से हिट करते हैं। बैटमैन कहता है, हमारी गाड़ी डैमेज हो चुकी है, हमारी स्पीड भी कम हो रही है। तो वो आदमी कहता है, हम नहीं बचने वाले। तो बैटमैन कहता है, अभी थर्टीन और ब्लॉक्स पड़े हैं, मुझे नहीं लगता हम पहुंच पाएंगे। तो वो आदमी कहता है, तुम ये याद रखना जो मैंने कहा था, वो खून मैंने किया था, सारा ने नहीं। तो हम देखते हैं कि वो गाड़ी की खिड़की खोलता है और वहां से कूद जाता है। हम देखते हैं उसमें बैठा होता है कैप्टन स्टैंच। वो कहता है, इस पे गाड़ी चढ़ा दो। हम देखते हैं कि वो जैसे ही उस आदमी के पास पहुंचते हैं, वो बॉम्ब से खुद को उड़ा देता है और वो गाड़ियां भी उड़ जाती हैं। वो जाते हुए कहता है, मैं तुमसे हमेशा प्यार करूंगा सारा, आई लव यू. और वहां गाड़ियों के चिथड़े भी उड़ जाते हैं। अभी बैटमैन सामने देखता है, उसके सामने एक लड़की आ जाती है। वो कहता है, ओ गॉड नहीं। वो वहां से घूमता है तो वहां पे एक लड़का आ जाता है। वो कहता है, संभल के। वो गाड़ी को घुमाता है तो वहां गाड़ियां आपस में टकरा जाती हैं और वहां उसकी मॉम तान्या फॉक्स भी होती है। वो कहती है, ये क्या हुआ? वो देखती है बैटमैन, तो वो अपनी गन निकाल लेती है। बैटमैन बताता है, मेरी माँ वो गुस्से में अंधी हो चुकी हैं, उन्हें कोई परवाह नहीं होगी कि उन्होंने मुझे शूट किया या सारा को, या हमारे पीछे जो लोग खड़े हैं, मेरे पास कोई चॉइस नहीं है। वो अपना शुरिकेन निकाल लेता है और अपनी माँ पे फेंक देता है। वो बताता है, मैंने खुद को यही कहा कि मेरे पास कोई चॉइस नहीं थी। तो सारा पूछती है, क्या वो मर गई? तो बैटमैन कहता है, नहीं, वो बस जख्मी हुई है। तभी वहाँ पे कैप्टन स्टैंज आ जाता है। वो कहता है, तुम्हें मासूम लोगों की परवाह नहीं है ना, इसलिए लोग चाहते हैं कि तुम मर जाओ। वो बैटमैन पे हमला करता है, दोनों में फाइट होती है। तभी बैटमैन उसके सीने में चाकू घुसा देता है और उसको मुक्का जड़ देता है। वो कहता है, इसकी वजह से मैंने अपनी मॉम को हर्ट किया, मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। तभी सारा उसको रोक लेती है। वो कहती है, बैटमैन बहुत हो गया, हमें यहाँ से निकलना चाहिए। तो वो वहां से भाग जाते हैं। तो यहाँ पे माइक और चब उसकी वेट कर रहे होते हैं। तो माइक कहता है, उसने एक घंटा कहा था, अभी वो लेट हो गया है, मुझे नहीं लगता वो पीस कीपर से बच पाया होगा, वो डेड हो गया है, वो मर गया होगा। वो उसको ये भी कहता है, जो भी उसके एक्स पार्टनर विटेकर के साथ हुआ उसमें बैटमैन का ही हाथ था। तो वो कहती है उसके साथ जो भी हुआ वो किसी के साथ नहीं होना चाहिए था और उसमें बैटमैन की गलती नहीं थी। तो माइक कहता है देखो मैं तुम्हारे साथ हूँ, बट तुम्हें ऐसे मास्क वालों का साथ नहीं देना चाहिए, इसका अंत अच्छा नहीं होगा। अभी वहाँ पे बैटमैन आ जाता है, वो कहता है मैं इसको ले आया। तो माइक कहता है तुमने तो कहा था दो हैं। तो बैटमैन कहता है एक नहीं बच पाया। वैसे मैं तुम्हें बता दूं इसने मुझे बताया है कि वो जो विक्टिम था उन्होंने इनकी बेटी का खून किया था, ऐसा हो सकता है। तो जब कहती है मैं तुम्हें सच बताऊं शायद आज तुम बच नहीं पाओगे। तो बैटमैन कहता है तुम्हें खुशी है या निराशा है? तो वो पूछती है क्या तुम्हारा सूट बुलेट प्रूफ है? तो वो कहता है हाँ तुम ऐसा ही समझ लो। तो वो उस पर गोली चला देती है। वो कहती है माफ करना बट लॉ सबके लिए एक है, जब मुझसे पूछा जाएगा तो मैं कहूंगी कि मैंने अपना काम किया, आगे से ध्यान रखना, मुझे ऐसे फोन मत करना। बैटमैन कहता है ठीक है। तो यहाँ वो पहुंच चुका है हॉस्पिटल में। वो अपने डैड को कहता है क्या मॉम ठीक है? तो उसका भाई ल्यूक कहता है तुम कहाँ थे, तुमने अपना हाल क्या बनाया है, तुम क्या नशे करते हो? तो वो कहता है देखो मैं तुमसे बहस करने नहीं आया। तो ल्यूक कहता है तुम यहाँ हो क्यों? तो उनके पिता कहते हैं बहुत हो गया ल्यूक। तो ल्यूक कहता है मैंने कुछ गलत नहीं कहा, ऐसा है तो टिम बताए। वो कहता है मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा। ल्यूक अपनी बहन से कहता है तुम लोगों ने इसको लाड़ प्यार से बिगाड़ा हुआ है और ये जेस नाम कहाँ से आया? उसे हमेशा वो मिला है जो उसे चाहिए, हमें इसका एंड करना होगा, जब तक ये सही नहीं हो जाता टिम को जाना होगा। तो उसकी बहन कहती है शायद या शायद हमारी फैमिली को ही सही होना होगा। तो वो अपनी मॉम का हालचाल पूछता है। तो उसकी मॉम कहती है मैं ठीक हूँ, ये बैटमैन था, मेरे पास मौका था उसको रोकने का, बट उसने मुझे मारने की कोशिश की। तो वो कहता है क्या पता बैटमैन अपने काम में अच्छा हो, क्या पता उसने आपको बस घायल किया हो। तो वो कहती है मैं तुम्हें भी वही कहूंगी जो मैंने तुम्हारी बहन को कहा था कि अच्छे लोगों को मास्क पहनने की जरूरत नहीं होती, बैटमैन बहुत खतरनाक है, उसे कैसे भी करके रोकना ही होगा। तो वो कहता है आप उसके बारे में अभी चिंता मत करो, हमें बस अभी अपनी फैमिली के बारे में सोचना चाहिए। तो गाइस इसी के साथ इस पार्ट का होता है दी एंड। और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।